Hello friends, welcome to my channel attractive loops. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में crochet scarf का बिल्कुल नया और यूनिक पैटर्न आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मैं। मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जो पाकिस्तान में रहती हैं और उनको ये scarf बनाना था, तो उन्होंने मुझे instagram पर ये पिक शेयर की और मुझे बोला कि मैं scarf उनको बनाकर बताऊँ। तो मुझे बिल्कुल यूनिक और नया पैटर्न लगा ये, और मैंने जब भी सोच लिया था कि आपके साथ ज़रूर मैं इसको शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, पहली बार मैंने इस तरह का scarf का design देखा है और मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया है बनाने के बाद में, बहुत ही प्यारी लुक इसकी आ रही है। तो आप भी ज़रूर एक बार इसको ट्राई करें, आपको भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। जो लेडीज़ कैप नहीं पहनती हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है, बहुत ही ज़्यादा गर्म रहने वाला है ये, और लुक आप इसकी देख सकते हैं कितनी प्यारी आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी scarf पसंद आ रहा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। और अगर आप भी मुझसे कुछ बनवाना चाहती हैं तो आप instagram पर मुझे फॉलो करें, वहाँ पर आप मुझे अपने प्रोजेक्ट की पिक शेयर करें। तो अगर आपका design मुझे बिल्कुल यूनिक लगेगा तो उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाऊँगी मैं। तो फ्रेंड्स, ये scarf है जो मैंने रेडी किया है। दो तरह की ऊन मैंने इसमें यूज़ की है, आप अपनी मर्ज़ी की किसी भी ऊन के साथ इसको इजीली बना सकते हैं। सिर्फ डबल क्रोशिया स्टिचेस इसमें यूज़ हुए हैं, पूरे scarf में डबल क्रोशिया स्टिचेस के साथ ही बनाया गया है ये। दोनों साइड में इसमें तनियाँ बनाई गई हैं ताकि इसको बांधा जा सके, आगे की तरफ या नेक में पीछे की तरफ कैसे भी आप इसको बांध सकते हैं। तो जो लेडीज़ कैप नहीं पहनना चाहती हैं, scarf वगैरह पहनती हैं घर में, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है ये। तकरीबन 120 ग्राम ऊन इसको बनाने के लिए आपको चाहिए होगी। ये दोनों ही तरह की ऊन मेरे पास रखी हुई थी, तो ये दो तरह की ऊन मैंने इसमें यूज़ की है। थोड़ा सा इसमें चेंज भी मैंने अपनी तरफ से किया है। ये देखिए, ये जो सामने मा-, माथे की जो पट्टी है, इसमें ये जो आखिर में मैंने रखा है ये फ़ैन स्टिच वाला पैटर्न रखा है, लेकिन उस वाले scarf में आगे की तरफ एक डबल क्रोशिया की पट्टी और थी, तो वो मैंने यहाँ पर स्किप कर दी है, क्योंकि मैं चाहती थी कि आगे की तरफ ये फ़ैन स्टिच वाला पैटर्न ही आए, क्योंकि इससे एक कंगूरे वाली बहुत ही प्यारी लुक आ रही है। तो आप अगर सेम ऐसे ही पट्टी वाला design बनाना चाहती हैं तो जो तो जो पट्टी में मैंने छः डबल क्रोशिया बनाए हैं आप उनको दस कर लें, और फ़ैन स्टिच के एक साइड में आप वो चार डबल क्रोशिया ऊपर तक कंटिन्यू रखें, तो आपका सेम वैसा ही माथे का design जो है वो बन जाएगा। ठीक है, तो आइए फिर शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो ये टू प्लाई की ऊन है, खुली लच्छी वाली ऊन जो मार्केट में मिलती है, उसके साथ में दस नंबर का क्रोशिया हुक मैंने यहाँ पर लिया हुआ है। तो सबसे पहले इसको बनाने के लिए चेन बनाएंगे हम, तो उनको इस तरीके से पकड़ेंगे और दो फिंगर्स के ऊपर लपेटेंगे, और जो नीचे वाली ऊन है उसको क्रोशिया से उठाकर पीछे वाली ऊन को आगे की तरफ लेकर आएंगे, और यहाँ पर हमारा एक रिंग बनकर रेडी हो जाएगा। मैजिकल रिंग बोलते हैं इसको। अब इस ऊन को इस तरीके से पकड़ेंगे और यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। तीन चेन बनाने के बाद में क्रोशे पर उनको लपेटेंगे और इसी रिंग के बीच में से क्रोशा डालेंगे और उनको आगे लाएंगे। पहले दो loops में से निकालेंगे, फिर दो loops में से निकालेंगे, तो ये एक डबल क्रोशा होता है। अब इसके बाद में एक डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, एक स्टिच और बनाएंगे यार्न ओवर करेंगे, एक स्टिच और बनाएंगे। तो तीन चेन को मिलाकर कुल मिलाकर पांच डबल क्रोशिया स्टिचेस हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। अभी जो ऊन है इसको खींचकर टाइट करेंगे तो ये रिंग जो है छोटा हो जाएगा। अब सेकंड रो स्टार्ट करेंगे, इसके लिए तीन चेन बनाएंगे और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएंगी और ये एक डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर ही आ जाती हैं, ठीक है। अब यार्न ओवर करेंगे और दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक स्टिच बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये हमारा पांच डबल क्रोशिया का बीच वाला डबल क्रोशिया है, इसकी चेन में क्रोशिया डालेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे एक ही चेन में। ये तीन कंप्लीट हो गए। तो फर्स्ट रो के जो पांच डबल क्रोशिया बनाए थे उसके बीच वाले स्टिच के ऊपर एक ही चेन में तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं हमने। अब नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसके बाद में ये तीन चेन है जो हमने स्टार्टिंग में बनाई थी फर्स्ट रो के स्टार्टिंग में, इसकी टॉप चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस रो में कुल मिलाकर ये हमारे पास सात डबल क्रोशिया स्टिचेस कंप्लीट हैं, ठीक है। अब तीसरा रो स्टार्ट करेंगे, इसके लिए सेकंड रो की तरह ही तीन चेन बनाएंगे, पीस को टर्न करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए ये हमारा एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन चेन आ गई। दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, तीसरे वाले के ऊपर एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। अब इसके आगे ये जो हमने पिछले रो में तीन डबल क्रोशिया बनाए थे उसकी बीच वाली चेन यहाँ पर आ गई है तीन डबल क्रोशिया स्टिचेस के बाद में। इसमें हम यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच डबल क्रोशिया स्टिच बिल्कुल बीच वाली चेन में हमने यहाँ पर बना दी है। और ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमने अपने फर्स्ट रो में मैजिकल रिंग के ऊपर पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे ना, तो यही वाले पांच डबल क्रोशिया स्टिच हमने यहाँ पर एक ही चेन में डाल दिए हैं। अब इसके आगे तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं हमें, एक डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर, दूसरा डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर और तीसरा तीन चेन की टॉप चेन के ऊपर, इस वाले स्टिच के ऊपर, ठीक है। तीन रो कंप्लीट हो गए हैं और इस रो में हमारे पास कुल मिलाकर ग्यारह डबल क्रोशिया स्टिच हो गए हैं। अब तीसरा रो स्टार्ट करेंगे तो इसके लिए फिर से तीन चेन बनाएंगे। हर एक रो ऐसे ही स्टार्ट होगा। तीन चेन बनाकर इस पीस को टर्न करेंगे और जैसे हमने सेकंड रो बनाया था ना, बिल्कुल बीच वाली चेन में तीन स्टिच बनाए थे, ऐसे ही फोर्थ रो में भी हमें बिल्कुल बीच वाली स्टिच में तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। ये जो पांच डबल क्रोशिया स्टिच हमने बनाए हैं ना एक ही चेन में, इसके बीच वाली चेन के ऊपर हम इस रो में तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया के ऊपर आ गई, दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक स्टिच बनाएंगे। अब ये पांच डबल क्रोशिया आ गए हैं हमारे, तो पहले इसके दो डबल क्रोशिया के ऊपर दो डबल क्रोशिया बना लेंगे हम।
अब ये पांच डबल क्रोशिया के बीच वाली चेन है, इसके ऊपर हम इस रो में तीन डबल क्रो, तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे एक ही चेन में से। एक, दो और ये तीन, ये हो गए। ये देखिए एक ही चेन में तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं हमने और ये ऐसे हैं जैसे सेकंड रो में हमने बनाए थे, एक ही चेन में तीन डबल क्रोशिया, ठीक है। बिल्कुल बीच वाली चेन में हमें हर एक रो में अपने स्टिचेस बढ़ाने हैं। उसके बाद में हर एक स्टिच के ऊपर एक एक स्टिच ही बनाएंगे हम। तो यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं हमें, दो हो गए, ये तीन हो गए, ये चार हो गए और आखिरी बनाएंगे थ्री चेन की टॉप चेन में। तो बीच वाली चेन में हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं और उसके दोनों तरफ हमारे पास पांच पांच डबल क्रोशिया स्टिचेस हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इस पीस को बढ़ाएंगे हम। नेक्स्ट रो स्टार्ट करेंगे, इसके लिए तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को टर्न करेंगे। अब देखिए पहले वाले रो में हमने एक ही चेन में पांच डबल क्रोशिया बनाए थे, दूसरे रो में हमने बिल्कुल बीच वाली चेन में तीन डबल क्रोशिया बनाए थे और दोनों तरफ दो दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। और थर्ड रो में हमने फिर से बिल्कुल बीच वाली चेन में पांच डबल क्रोशिया बनाए हैं और उसके दोनों तरफ एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया रखा है। ऐसे ही फोर्थ रो में हमने बिल्कुल बीच वाली चेन में तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं और दोनों साइड के एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया ही बनाया है। तो फर्स्ट रो में एक चेन में पांच डबल क्रोशिया है, थर्ड रो में एक चेन में पांच डबल क्रोशिया है। अभी फिफ्थ रो है हमारा, इसमें भी बीच की चेन में हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो तीन चेन बनाई हुई है, ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, तीसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया। तो एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम और जब हमारी बिल्कुल बीच वाली चेन आ जाएगी उसके ऊपर हम यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, ठीक है। I hope मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ। ये देखिए बीच के तीन डबल क्रोशिया आ गए हैं जो हमने पिछले रो में बनाए थे। इसमें एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे और अभी बीच वाली चेन आ गई है, इसके ऊपर हम पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, ठीक है। फ्रेंड्स मेरे सिखाने में या बताने में कुछ भी कमी रह जाए तो आप कमेंट करके ज़रूर मुझे पूछ लीजिएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई कर देती हूँ मैं। ये चौथा स्टिच है हमारा, ये पांच हमारे कंप्लीट हो गए हैं। बिल्कुल बीच वाली चेन में एक ही चेन में पांच डबल क्रोशिया स्टिच हमने बना दिए हैं। अब इसके आगे एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं ना तो एक बार मेरे चैनल को ज़रूर ओपन करके देखें, आपको मेरे चैनल पर पहले से ही काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल डिज़ाइनर और यूनिक काम देखने के लिए मिलेगा और बाकी सारी लेडीज़ की तरह आपको भी मेरा काम ज़रूर पसंद आएगा। ये देखिए आखिरी डबल क्रोशिया बनाएंगे हम थ्री चेन की टॉप चेन में। तो ये फिफ्थ रो कंप्लीट हो गया है। अब तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को टर्न करेंगे। सिक्स रो है ये हमारा। दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे तीसरे वाले स्टिच के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम, और जो बीच वाली चेन आ जाएगी हमारी उसमें हमें इस रो में तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, ठीक है। पिछले में हमने पाँच बनाए थे, इस रो में हम तीन बनाएंगे। तो एक रो में हम पाँच स्टिच बनाएंगे, नेक्स्ट रो में तीन बनाएंगे, फिर एक रो में पाँच स्टिच बनाएंगे, फिर अगले रो में तीन स्टिच बनाएंगे। तो इस सिर्फ इसी चीज़ का आपको ध्यान रखना है, सिर्फ जो बीच वाली चेन है ना हमारी, इसको ही हमें यूज़ करना है। पिछले रो में हमने पाँच बनाए थे, इस रो में हम तीन स्टिच बनाएंगे यहाँ पर, एक, दो और ये तीन। ये तीन डबल क्रोशिया हो गए हैं एक ही चेन में। अब इसके आगे एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाकर इस रो को भी कंप्लीट कर लेंगे हम, ठीक है। फ्रेंड्स, instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो अगर आप उसको लिंक को ओपन करेंगे तो मेरे instagram पेज ओपन हो जाएगा और आप वहाँ पर भी मुझे ज़रूर फॉलो करें और मेरी बाकी हॉबीज़ भी आपको वहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये सिक्स रो हमारा यहाँ पर कंप्लीट होने लगा है। ये सिक्स रो का आखिरी स्टिच है, तीन चेन की टॉप चेन में इसको हम बना देंगे। तो ये छः रो कंप्लीट हो गए हैं और इतना बड़ा पीस हमारे ये बनकर रेडी हो गया है। तो अब इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग हमें इसके बाकी रोज़ बनाने हैं, ठीक है। फर्स्ट रो में हमने पाँच बनाए थे स्टिच, सेकंड रो में हमने बीच वाली चेन में तीन स्टिच बनाए हैं, उसके बाद में नेक्स्ट नेक्स्ट रो में पाँच बनाए हैं, उसके अगले रो में हमने बीच वाले में तीन बनाए हैं, अगले रो में बीच वाली चेन में पाँच बनाए हैं, इसके अगले रो में बीच वाली चेन में तीन बनाए हैं। इसी के हिसाब से सिर्फ बीच वाली चेन को आपको यूज़ करना है और एक रो में पाँच, एक रो में तीन, एक रो में पाँच, एक रो में तीन करते हुए बत्तीस रो कंप्लीट कर लूँगी मैं इसके। और ये स्कार्फ की जो लंबाई चौड़ाई है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये दो रो, ये चार रो, ये छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस और ये बत्तीस रो कंप्लीट कर लिए हैं मैंने इसके। अब इसमें दोनों साइड का बॉर्डर हम बनाएंगे, तो इसके लिए जहाँ पर हमारा ये रो ख़त्म हो रहा है बत्तीसवां, इसकी चेन में क्रोशिया डालेंगे हम और इस पीस को थोड़ा सा घुमा लेंगे हम। अब यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बनाने के बाद में ये जो बत्तीसवां रो है हमारा, इसको हम पहला रो काउंट करेंगे, ठीक है। और ये हमारे पहले रो का आखिरी डबल क्रोशिया स्टिच जो बना हुआ है, इसके ऊपर हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बना लेंगे। एक, दो और ये तीन। तो तीन चेन को मिलाकर ये चार डबल क्रोशिया हमारे काउंट होंगे। अब इसके बाद में दो चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए जिस रो में हमने काम किया है उसके अगली वाली रो को छोड़ देंगे। ये हमारी फर्स्ट रो है, ये हमारी सेकंड रो है, इसको छोड़कर थर्ड वाले रो में ये हमारी यहाँ पर जो आखिरी वाला स्टिच है इसके ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। एक, दो, तीन।
अब इसके बाद में फिर से दो चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये नेक्स्ट वाली रो स्किप करेंगे और इसके आगे वाली रो में ये डबल क्रोशिया स्टिच है हमारा, इसके ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया स्टिच बना लेंगे। तो इसी तरीके से एक रो छोड़ेंगे, दूसरी रो पर काम करेंगे, फिर एक रो छोड़ देंगे, फिर दूसरी रो पर काम करेंगे। तो तीन तीन डबल क्रोशिया स्टिच हमें एक रो के ऊपर बनाने हैं और उसके बाद में दो चेन का स्पेस हम तीन डबल क्रोशिया के बाद में देंगे, ठीक है। तो ये तीन बार मैंने यहाँ पर तीन तीन डबल क्रोशिया बना लिए हैं। इसी तरीके से ये पूरा कॉर्नर तक नीचे तक मैं इसको लेकर जाऊँगी। ये देखिए ये रो कंप्लीट कर लिया है मैंने। एक रो छोड़कर दूसरी रो पर, फिर एक रो छोड़कर फिर दूसरी रो पर हमने तीन तीन डबल क्रोशिया बना लिए हैं। अब ये हमारा आखिरी रो है जिसके ऊपर हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए हुए हैं। इसके बाद में ये एक रो बचा हुआ है हमारा यहाँ पर, इसको स्किप करेंगे हम और जो हमने स्टार्टिंग में मैजिकल रिंग बनाया था ना, उसकी चेन को हम यूज़ करेंगे, उस रिंग को हम यूज़ करेंगे सॉरी, और उसमें हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बना लेंगे, ठीक है। तो मैजिकल रिंग में फिर से क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे पहले, एक, दो और ये तीन। अब इसके बाद में दो चेन बनाएंगे, सॉरी तीन चेन बनाएंगे यहाँ पर हम, क्योंकि हमें यहाँ पर एक कॉर्नर बनाना है। तो तीन चेन बनाने के बाद में फिर से मैजिकल रिंग में क्रोशिया डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया स्टिच और हम यहाँ पर बना लेंगे। ये तीन डबल क्रोशिया स्टिच हो गए। अब इसके बाद में जैसे हमने इस साइड पर काम किया है सेम वैसे ही हम दूसरी साइड पर भी काम करेंगे। दो चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये हमारी फर्स्ट वाली रो है, इसको स्किप करके सेकंड रो में तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। अब दो चेन बनाएंगे। अब थर्ड रो को स्किप करेंगे और फोर्थ रो में तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। उसके बाद में एक रो स्किप करेंगे, फिर दूसरी में बनाएंगे, फिर एक रो स्किप करेंगे, फिर दूसरी में बनाएंगे। तो जैसे हमने दूसरी साइड पर काम किया है सेम वैसे ही काम हमें इस साइड पर भी कर लेना है। और इस रो को एंड तक कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये इस तरीके से यहाँ पर एक नोक बन जाएगी। तो ये हमें कंटिन्यू रखनी है हर एक रो में। ये देखिए ये रो कंप्लीट हो गया है हमारा। ये आखिरी बारी में तीन डबल क्रोशिया स्टिच मैंने यहाँ पर बनाए हुए हैं और दो चेन बनी हुई हैं। अब ये हमारी सिर्फ दो रो बचे हैं, तो दो रो में से एक स्किप करके बिल्कुल आखिरी वाली में तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाकर एक स्टिच और बनाएंगे हम। जैसे हमने इस रो के स्टार्टिंग में तीन चेन बनाई थी ना शुरू में, ऐसे ही यहाँ पर ये जो हमारा डबल क्रोशिया स्टिच बना हुआ है ना, इसकी चेन में हम यहाँ पर आखिरी स्टिच बनाएंगे। तो ये चार डबल क्रोशिया स्टिच हमारे कुल मिलाकर हो गए हैं, ठीक है। और ये जो आखिरी स्टिच हमने बनाया है ये ऐसे ही है जैसे हमने इस रो के स्टार्टिंग में तीन चेन बनाई थी। अब सेकंड रो स्टार्ट करेंगे, तीन चेन बनाएंगे, ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। अब इस पीस को पलटेंगे हम।
तो ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ गई हैं। अब इसके बाद में हम चेन स्पेस के लिए टू चेन बनाएंगे यहाँ पर। अब यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाला जो टू चेन स्पेस है इसमें तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। एक, दो, तीन। अब इसके बाद में फिर से टू चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाले चेन स्पेस में तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस रो में हमें हर एक टू चेन स्पेस के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं और तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद में टू चेन का स्पेस हमें बनाना है। सेम वही काम है जो हमने फर्स्ट रो में किया है। फर्स्ट रो में हमने डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाए थे और इस रो में हमें टू चेन स्पेस के ऊपर तीन तीन डबल क्रोशिया बना लेने हैं। तो इसको एंड तक कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। ये देखिए दूसरा रो नीचे कोने तक बना लिया है मैंने, तीन डबल क्रोशिया और टू चेन बनाई हुई हैं। अब ये हमारा ये आखिरी स्पेस था जिसके ऊपर हमने स्टिच बनाए हैं। अब ये देखिए ये हमारा नोक वाला तीन चेन का स्पेस है, इसके ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद में पहले वाले रो की तरह यहाँ पर तीन चेन का स्पेस देंगे। अब उसके बाद में फिर से इसी चेन स्पेस के ऊपर तीन डबल क्रोशिया स्टिच और हम बना देंगे तो दूसरी वाली रो का जो नीचे वाला नोक है वो बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से जैसे हमने फर्स्ट रो में बनाए थे सेम ऐसे ही हमने यहाँ पर सेकंड रो में भी तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया बना दिए हैं। अब जैसे हमने दूसरी साइड पर काम किया है सेम ऐसे ही इस वाली साइड पर भी काम करेंगे हम। टू चेन बनाएंगे और नीचे वाला जो चेन स्पेस है इसके ऊपर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। उसके बाद में दो चेन का स्पेस देंगे, फिर नेक्स्ट वाली टू चेन स्पेस के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चेन का स्पेस देंगे। तो इसी तरीके से इस रो को कंप्लीट कर लूँगी मैं और इसको कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से ये दिखाई देगा। ये देखिए सेकंड रो कंप्लीट होने लगा है। यहाँ पर आखिरी चेन स्पेस के ऊपर हमने तीन डबल क्रोशिया और दो चेन बनाई हुई हैं। अभी चार डबल क्रोशिया बने हुए हैं हमारे पास। तो जो फर्स्ट रो के स्टार्टिंग में हमने तीन चेन बनाई थी उसकी टॉप चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम यहाँ पर, और ये एक डबल क्रोशिया ऐसे ही है जैसे हमने सेकंड रो के स्टार्टिंग में पहले तीन चेन बनाई थी, ठीक है। तो सेम दूसरी साइड की तरह ये साइड भी हमने कंप्लीट कर ली है। अब यही दो रो फिर से रिपीट करने हैं हमें। फर्स्ट रो बनाएंगे इसके ऊपर और उसके बाद में उसके ऊपर फिर से ये सेकंड वाला रो बनाएंगे। तो कुल मिलाकर चार बार ये डिज़ाइन डालना है हमें, चार रो बनाने हैं इस डिज़ाइन के। तो तीन चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और इस पीस को घुमा लेंगे एक बार फिर से। अब जैसे हमने अपने फर्स्ट वाले रो में तीन चेन बनाई थी, ये तीन चेन ऐसे ही हैं, ठीक है। अब ये हमारा चेन स्पेस है, इसमें हम तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे।
तो ये कुल मिलाकर चार स्टिचेस हो गए हैं हमारे। स्टार्टिंग की तीन चेन को मिलाकर जैसे हमने फ़र्स्ट रो में बनाए थे, ऐसे ही चार डबल क्रोशिया हमारे यहाँ पर ही आ गए। अब इसके बाद में दो चेन बनाएँगे। नेक्स्ट वाली टू चेन स्पेस के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब फिर से दो चेन बनाएँगे। इसी तरीके से तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन बनाते हुए इसको नीचे वाली नोक तक लेकर जाएँगे और उस पर हम तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया बनाकर दूसरी साइड को भी कंप्लीट करेंगे। ठीक है तो ये रो कंप्लीट करके फोर्थ रो स्टार्ट कैसे करना है वो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, तीन रो कंप्लीट कर लिए हैं हमने। तीन डबल क्रोशिया और दो चेन बने हुए हैं और और ये एक आखिरी चेन स्पेस बचा हुआ है, इसके ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद में आखिरी डबल क्रोशिया स्टिच हम बनाएँगे। ये जो तीन चेन बनी हुई है, इसकी थर्ड वाली चेन में। तो ये हमने जैसे तीसरे रो के स्टार्टिंग में चार डबल क्रोशिया बनाए थे, तीन चेन को मिलाकर ऐसे ही यहाँ पर हमने चार डबल क्रोशिया कंप्लीट कर दिए हैं। अब जैसे हमने सेकंड रो बनाया था, सेम ऐसे ही हम अपना फोर्थ रो स्टार्ट करेंगे। तीन चेन बनाएँगे, इस पीस को टर्न करेंगे। ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ गया है, जैसे मैंने आपको सेकंड रो में बताया था। अब इसके बाद में टू चेन का स्पेस हमें बनाना है यहाँ पर। टू चेन का स्पेस बनाने के बाद में यार्न ओवर करेंगे और ये जो चेन स्पेस है इसके ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब दो चेन का स्पेस बनाएँगे। अब नेक्स्ट वाली स्पेस में तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे और उसके बाद में फिर से दो चेन का स्पेस डालेंगे। तो जैसे सेकंड रो बनाया था हमने, सेम वैसे ही काम इस रो में करना है हमें। तो ये चार रो हमारे कंप्लीट हो जाएँगे और जो आखिरी स्टिच हम बनाएँगे ना, जैसे हमने सेकंड रो को एंड किया था ना, अपने फर्स्ट वाले रो के स्टार्टिंग वाली तीन चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाकर सेम ऐसे ही इस वाले फोर्थ रो को भी हम कंप्लीट करेंगे, बिल्कुल सेकंड रो की तरह ही, ठीक है, जैसे मैंने आपको सेकंड रो में दिखाया था, ठीक है। तो ये चार रो का बॉर्डर है, इस चार रो को हम कंप्लीट करेंगे। आप चाहें तो इसको बढ़ा भी सकते हैं। अब इसका दूसरा पीस रेडी करेंगे हम, जो कि हमारा तनी वाला पीस होगा। तो इसके लिए दूसरी वाली ऊन ली है मैंने, वर्धमान की बेबी वूल है ये प्रिंटेड वाली। सबसे पहले इसमें हम एक स्लिप नॉट लगा लेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पर पाँच चेन बनाएंगे। पाँच चेन बनाने के बाद में इसमें तीन चेन एक्स्ट्रा हम डालेंगे और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया स्टिच की गिनती में आ जाएंगी। ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। अब यार्न ओवर करेंगे और ये तीन चेन स्किप करके चौथी वाली चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे हम। फिर से यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
तो तीन चेन को स्किप करने के बाद में कुल मिलाकर पाँच चेन है हमारे पास, पाँच के ऊपर हम पाँच डबल क्रोशिया स्टिच बना लेंगे। फ्रेंड्स, डबल क्रोशिया स्टिच भी अगर आपको नहीं बनाने आते हैं तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है मैंने, उसको देखकर आप डबल क्रोशिया स्टिच बनाना सीख सकते हैं। तो ये तीन चेन को मिलाकर छः डबल क्रोशिया कंप्लीट किए हैं हमने। अब तीन चेन बनाएंगे, इस पीस को टर्न करेंगे और यार्न ओवर करेंगे। अब ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया के ऊपर आ जाती हैं, दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये वाली चेन है हमारी, इसमें हम डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो फर्स्ट वाले रो की तरह इस रो में भी हमारे पास तीन चेन को मिलाकर छः डबल क्रोशिया स्टिच हमें कंप्लीट कर लेने हैं। आखिरी स्टिच जो हम बनाएंगे वो तीन चेन की टॉप चेन के ऊपर आएगा। ये हमारी तीन चेन बनी हुई है फर्स्ट रो की, इसकी टॉप चेन में एक डबल क्रोशिया बनाकर सेकंड रो कंप्लीट कर लेंगे। अब जैसे हमने सेकंड रो बनाया है सेम ऐसे ही थर्ड रो बनाएंगे। तो इसके लिए तीन चेन बनाएंगे और ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। फिर इसको टर्न करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस रो में भी कुल मिलाकर छः डबल क्रोशिया स्टिच कंप्लीट करने हैं हमें। आखिरी वाले जो स्टिच हम बनाएंगे वो थ्री चेन की टॉप चेन के ऊपर बना लेंगे, ठीक है। तो छः स्टिचेस कंप्लीट करने हैं तीसरे रो में भी। अब सेम इसी रो की तरह हमें इसके आगे के पीस, अ, सॉरी रो बनाने हैं। कुल मिलाकर चौबीस रो कंप्लीट करूँगी मैं और इतनी लंबाई काफ़ी है। ये देखिए चौबीस रो के साथ मैंने ये एक पट्टी यहाँ पर रेडी कर ली है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस रो कंप्लीट है। अब इसके बाद में हम इसमें अपना पैटर्न डालना स्टार्ट। इसके लिए तीन चेन बनाएंगे और ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। अब यार्न ओवर करेंगे। अब इसके आगे की दो चेन हम स्किप कर देंगे। ये पांच चेन है ना हमारे पास, पांच चेन में से दो चेन स्किप करेंगे और जो तीसरी वाली चेन है बीच वाली, उसमें हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये एक और ये दो, तीसरी वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे और दो स्टिच हम इस वाली चेन में बना लेंगे। ये दो हो गए। अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे हम इसी वाली चेन में। तो ये एक फैन स्टिच हमारे यहाँ पर बन गया है। ये देखिए इस तरीके से। अब सेकंड रो स्टार्ट करेंगे। इसके लिए इस, अ, एक चेन बनाएंगे पहले हम और इस पीस को घुमा लेंगे। अब जो बिल्कुल पहली वाली चेन है हमारी, इसमें हम एक स्लिप स्टिच करेंगे, ऊन को आगे लाएंगे और जो लूप क्रोशिया में है उसमें से ऊन को हम निकाल देंगे। नेक्स्ट चेन में एक स्लिप स्टिच करेंगे और ये इसके बाद में हमारा चेन स्पेस आ जाता है, इसमें हम एक स्लिप स्टिच करेंगे।
अब हम बिल्कुल चेन स्पेस के बीच वाली चेन के ऊपर आ गए हैं। अब यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे और ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। यार्न ओवर करेंगे और एक डबल क्रोशिया और हम इसी चेन स्पेस में बनाएंगे। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया और हम इसी चेन स्पेस के ऊपर बना लेंगे। तो यहाँ पर हमारा सेकंड रो का ये फैन स्टिच यहाँ पर बन गया है, दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया, ठीक है। अब यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए यहाँ पर ये तीन चेन है हमारी, इसकी जो टॉप चेन है इसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे तो एक स्टिच हमारा यहाँ पर बढ़ जाएगा। पिछले रो में ये तीन चेन है जिसके टॉप चेन में हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया स्टिच बना देंगे, ठीक है। तो ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आती हैं। अब यहाँ पर ये दो डबल क्रोशिया स्टिच हमने यहाँ पर बनाए हैं। अब तीन चेन बनाएंगे, इस पीस को टर्न करेंगे, तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आती हैं, यार्न ओवर करेंगे और अब इसी फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया की चेन में जिसमें ये तीन चेन आई हैं, इसी वाली चेन में एक बार और हम डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा एक ही स्टिच के ऊपर दो स्टिच काउंट होंगे, ठीक है। तो ये एक ही स्टिच के ऊपर दो स्टिच हो गए हमारे। अब ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर हम एक बना देंगे। तो ये देखिए हमारे यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया स्टिच हो गए, ये तीन है। ये देखिए यहाँ पर तीन चेन है, इसके नेक्स्ट रो में दो डबल क्रोशिया है। अब यहाँ पर तीसरे वाले रो में हमने तीन डबल क्रोशिया स्टिच कर दिए हैं। हर एक रो में एक स्टिच हमारा बढ़ जाएगा। अब यार्न यार्न ओवर करेंगे और फैन स्टिच के ऊपर फैन स्टिच बनाना है हमें। तो चेन स्पेस में क्रोशिया डालेंगे और दो स्टिच बनाएंगे पहले हम। अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे स्पेस के लिए, यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन स्पेस में दो डबल क्रोशिया स्टिच और हम बना देंगे। तो ये थर्ड रो का फैन स्टिच हो गया है हमारा। अब जैसे हमने सेकंड रो का स्टार्ट किया था सेम ऐसे ही यहाँ पर फोर्थ रो स्टार्ट करेंगे हम। तो एक चेन बनाएंगे, पीस को टर्न करेंगे और पहली वाली चेन में एक स्लिप स्टिच करेंगे, दूसरी वाली चेन में एक स्लिप स्टिच करेंगे। इसके बाद में हमारा चेन स्पेस आ जाएगा। ये देखिए फर्स्ट वाले रो को कंप्लीट करके सेकंड रो को स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर हमने दो स्लिप स्टिच किए थे, ऐसे ही हमने यहाँ पर दो स्लिप स्टिच कर दिए हैं। तीसरा स्लिप स्टिच करेंगे हम चेन स्पेस में, ये हो गया। अब इसके बाद में तीन चेन बनाएंगे, ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएंगे, यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन स्पेस में हम एक डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा ये फोर्थ रो का फैन स्टिच बन गया है। अब इसके आगे हमारे पास तीन डबल क्रोशिया स्टिच हैं, ये वाले तीनों के ऊपर हम एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे और फिर उसके बाद में एक स्टिच हम इंक्रीज़ करेंगे लास्ट में। ये देखिए तीन चेन है ये हमारी, इसकी टॉप चेन में हम यहाँ पर पहले एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक और हम इसी वाली चेन में बना देंगे। तो एक रो हम, एक स्टिच हमारा इस रो में भी बढ़ जाएगा। पिछले रो में तीन है ये, उससे पिछले रो में दो हैं, उसके पिछले रो में एक है।
तो चार रो में हमारे पास यहाँ पर चार स्टिच हो गए हैं। ये देखिए यहाँ पर तीन चेन थी, एक डबल क्रोशिया की गिनती में आती है और यहाँ पर चार ही हो गई हैं। अब फिफ्थ रो स्टार्ट करेंगे, तीन चेन बनाएंगे, इस पीस को टर्न करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और अपनी फर्स्ट वाली चेन में ही एक डबल क्रोशिया स्टिच और बना देंगे हम। तो यहाँ पर एक ही चेन में दो हो गए। अब इसके बाद में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे नेक्स्ट चेन में, एक डबल क्रोशिया नेक्स्ट चेन में और एक डबल क्रोशिया और है यहाँ पर, इसको भी बना लेंगे। तो इस रो में ही हमारे पास पांच डबल क्रोशिया स्टिच हो गए हैं, ठीक है। तो जो रो आप बनाएंगे ना उस रो में ये स्टिच इतने ही हो जाएंगे, हर एक रो में एक स्टिच आपके पास बढ़ जाएगा। इसी तरीके से स्टिचेस को बढ़ाते हुए इस साइड के स्टिच बढ़ाएंगे हम और ये जो फैन स्टिच वाला पैटर्न है इसको ऊपर तक कंटिन्यू रखेंगे हम। जैसे ही चार रो में हमने बनाया है सेम ऐसे ही इसको ऊपर तक कंटिन्यू रखेंगे हम और इसकी कुल मिलाकर अट्ठारह रो बनाऊंगी मैं और अट्ठारहवां जो रो होगा उसमें हमारे पास डबल क्रोशिया स्टिच भी अट्ठारह ही रहेंगे। तो ये कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ मैं आपको। फ्रेंड्स इसके अलावा इससे पहले ट्रायंगल शॉल की काफ़ी सारे डिज़ाइन अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ मैं और रेक्टेंगल शॉल की भी। तो अगर आपको वो भी देखने हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक क्रोशेट शॉल की प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगी मैं। उसको जब आप ओपन करेंगे तो मेरे बनाए गए सारे शॉल, स्कार्फ, स्टॉल्स वगैरह आपके सामने आ जाएंगे। तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिए, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल डिज़ाइंस आपको दिखाई देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से ये दिखाई देगा। ये जो हमारी पट्टी है छः स्टिचेस की है ये, इसमें से पांच स्टिचेस के ऊपर हमने फ़ैन स्टिच वाला पैटर्न डाला है, ठीक है। और ये पैटर्न हम ऊपर तक कंटिन्यू रखेंगे और उसके बाद में जो एक स्टिच है साइड का उसके ऊपर हमने हर एक रो में एक स्टिच बढ़ाया है, तो ये भी हर एक रो में एक स्टिच बढ़ जाएगा। तो इसको कंप्लीट कर लेते हैं हम। ये देखिए अट्ठारह रो कंप्लीट कर लिए हैं मैंने। पहले वाले रो के साथ पहला डबल क्रोशिया, दूसरे वाले के साथ दूसरा डबल क्रोशिया, उसके बाद में ये देखिए तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और ये अट्ठारहवां रो है हमारा, आखिरी रो है ये। अट्ठारह रो कंप्लीट होने के बाद में उन्नीसवां रो में हमें अपने स्टिचेस को घटाने हैं। तो अब जो इसके आगे रो हम बनाएंगे उसमें हम हर एक रो में एक स्टिच कम करेंगे। अब तक हमने हर एक रो में एक स्टिच बढ़ाया था, अब हम हर एक रो में एक स्टिच कम करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे, तीन नहीं बनाएंगे बल्कि दो ही बनाएंगे और एक चेन हम यहाँ पर कम कर देंगे। इससे एक स्टिच हमारा यहाँ पर कम हो जाएगा। ये मैं दिखाती हूँ अभी। दो चेन बनाने के बाद में यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये हो गया। अभी जो स्टार्टिंग में दो चेन हमने बनाई है, यहाँ पर एक स्टिच कैसे कम होगा ये मैं बताती हूँ अभी आप आपको। नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस वाले रो को कंप्लीट करेंगे हम, आखिर में फैन स्टिच बनाएंगे और फैन स्टिच बनाने के बाद में बीसवां रो स्टार्ट करेंगे हम और उसको यहीं तक लाकर फिर दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए बीसवां रो स्टार्ट किया हुआ है मैंने और ये आखिर में आ गए हैं हम इसके। अब ये देखिए रो का जो आखिरी डबल क्रोशिया हम बनाते हैं वो थ्री चेन्स की टॉप चेन में बनाते हैं, जबकि हमारे पास यहाँ पर सिर्फ टू ही चेन्स हैं।
तो यहाँ पर एक चेन हमने कम कर दी है तो इससे हमारा एक स्टिच कम हो जाएगा। तो अब जो आखिरी स्टिच हम बनाएंगे ना इस रो का, वो हम बनाएंगे डबल क्रोशिया की चेन में, इस वाली चेन में, ठीक है। तो यहाँ पर दो चेन हमारे पास बची हुई हैं, यहाँ पर हम एक स्टिच कम करेंगे तो इसके लिए यार्न ओवर करेंगे, ऊन को आगे लाएंगे, दो loops में से ऊन लेकर क्रोशिया निकाल देंगे, इसको इतना ही छोड़ देंगे। अब दूसरी वाली चेन में भी ऊन को आगे लेकर आएंगे, दो loops में से ऊन लेकर क्रोशिया निकाल देंगे। तो ये दो incomplete double crochet stitches crochet में आ गए हैं, दोनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे तो एक स्टिच हमारा यहाँ पर भी कम हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पर नीचे एक स्टिच कम किया है टू चेन बनाकर, ऐसे हमने यहाँ पर एक स्टिच कम किया है दो स्टिचेस को एक साथ मिलाकर, ठीक है। दो रो में हमने दो स्टिच कम कर दिए हैं। अब तीसरा रो स्टार्ट करेंगे, इसमें भी हमें एक स्टिच कम करना है तो यहाँ पर फिर से हम दो चेन बनाएंगे, एक दो, दो चेन बनाकर इस पीस को टर्न करेंगे। जैसे हमने अपने उन्नीसवें रो में किया है सेम ऐसे ही यहाँ पर हमने दो चेन बनाई हैं। इस पीस को टर्न करेंगे, यार्न ओवर करेंगे। अभी देखिए दो स्टिच हमने यहाँ पर मिलाए थे तो इन दोनों के ऊपर ये हमारी टू चेन आ गई हैं, ठीक है। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में हम एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये वाली चेन का आपको ध्यान रखना है, ये वाली चेन है हमारी, इसमें हमें डबल क्रोशिया स्टिच बनाना है। तो यहाँ पर एक स्टिच हमारा कम हो जाएगा जैसे हमने अपने उन्नीसवें रो में किया था। अब इसके आगे हमें एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया ही बनाना है और आखिर में फिर हम पैटर्न वाला फैन स्टिच बनाएंगे और फिर इसको टर्न करके नेक्स्ट रो स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो उन्नीसवें रो की स्टार्टिंग में हमने दो चेन बनाई थी तो इससे हमारा एक स्टिच कम हो गया। उसके बाद में बीसवें रो में हमने दो स्टिच एक जगह मिलाए थे, उसके ऊपर एक चेन आ गई तो यहाँ पर एक स्टिच हमारा कम हो गया। अब ये अब ये इक्कीसवां रो हमने उन्नीसवें रो की तरह ही स्टार्ट किया है तो ये उन्नीस बीस उन्नीस बीस वाला रो रिपीट करते हुए इसके अट्ठारह रो कंप्लीट करेंगे हम। ये देखिए यहाँ से हमने अपने स्टिचेस को घटाना शुरू किया है। ये उन्नीसवां रो है हमारा। बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस और ये छत्तीस, अट्ठारह और अट्ठारह छत्तीस रो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। और ये जो छत्तीसवां रो है हमारा आखिरी, इसमें हमारा फैन स्टिच के साथ में एक डबल क्रोशिया स्टिच यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। जैसे हमने दूसरी साइड पर स्टार्ट किया था ना अपना फैन स्टिच वाला पैटर्न, एक डबल क्रोशिया के साथ में सेम ऐसे ही एक डबल क्रोशिया के साथ में एक फैन स्टिच हमारा यहाँ पर हो गया है, ठीक है। और कुल मिलाकर छत्तीस रो कंप्लीट हो गए हैं। अब इसके बाद में इसकी पट्टी बनाना फिर से स्टार्ट करेंगे हम दूसरी साइड की। तो इसके लिए तीन चेन बनाएंगे, इस पीस को टर्न करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये पांच चेन है हमारे पास, दो डबल क्रोशिया की और एक चेन स्पेस की और फिर से दो डबल क्रोशिया की। तो इस पांच चेन के ऊपर पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे हम। तो यहाँ पर हमारी छः डबल क्रोशिया कंप्लीट हो जाएंगे। ये पांचवा है, आखिरी बनाएंगे तीन चेन की टॉप चेन में। ये छः डबल क्रोशिया हमारे आ गए। अब इसको छः डबल क्रोशिया को कंटिन्यू करेंगे हम चौबीस रो तक और हमारी दूसरी साइड की पट्टी बनकर रेडी हो जाएगी। तीन चेन बनाएंगे, पीस को टर्न करेंगे और एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। तो इस साइड पर भी हम चौबीस रो बनाएंगे, दूसरी साइड पर भी हमने चौबीस रो बनाए थे और इस साइड की पट्टी बनकर भी कंप्लीट हो जाएगी।
फिर इसको ज्वाइन करेंगे हम। तो इसका तरीका भी अभी आपको दिखाती हूँ मैं चौबीस रो कंप्लीट करके। तो सबसे पहले उनका एक लूप बना लेंगे यहाँ पर हम इस तरीके से। अब जो पट्टी वाला पीस हमने रेडी किया था ना, उसको हम अपने बड़े वाले पीस के साथ जॉइंट करेंगे। ये देखिए यहाँ पर ये हमारा पहला स्टिच है। ये जो सारे स्टिचेस हैं इसके साथ हम अपने पट्टी वाले पीस को जॉइन करेंगे। तो ये हमारे पहले वाले स्टिच की चेन है, इसमें हम काम करेंगे। उसके बाद में दो चेन स्किप करके फिर तीसरी वाली चेन में काम करेंगे। और इस साइड में भी आपको ध्यान देना है थोड़ा सा, जो एक से दूसरी रो स्टार्ट करते हैं हम, वहाँ पर जो चेन आती है हमारी आखिरी वाले स्टिच की, जैसे कि यहाँ पर ये आखिरी चेन है हमारी इस वाली रो की, ठीक है, और ये वाली आखिरी चेन है हमारी इस वाली रो की, ये वाली आप देख सकते हैं। तो इसकी आप थोड़ी सी पहचान कर लीजिए। हर एक रो के एंड में जो चेन होती है ना, सबसे आखिरी चेन, उसके साथ में हम दूसरी साइड के पीस की चेन को मिलाकर इसमें सिलाई लगाएंगे। अब तो इसमें दोनों ही पीस में कॉर्नर है, इसको बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और इसको अब हम जॉइन करेंगे। तो जहाँ से हमारी पट्टी में हमने फैन स्टिच बनाना स्टार्ट किया था उसके दो रो छोड़कर इसमें हम सिलाई लगाएंगे। तो ये बड़ा वाला पीस ऊपर रखूँगी पहले मैं, और इसमें यहाँ पर हमारी तीन चेन बनी हुई हैं। ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आती हैं। इसकी टॉप चेन में क्रोशिया डालूंगी मैं। दोनों loops लेने हैं हमें, एक लूप नहीं लेना है। दोनों loops में से क्रोशिया डालेंगे और दूसरे वाला जो पट्टी वाला पीस है हमारा उसके दो रो छोड़ दूंगी मैं फैन स्टिच वाले। तो जो दो रो दूसरा वाला जो रो एंड होता है उसकी जो आखिरी स्टिच की चेन है, बिल्कुल आखिरी वाली, इसमें क्रोशिया डालेंगे हम। ये वाली चेन है हमारी, इसमें जो लूप अभी हमने बनाया था उसमें से हम ये लूप आगे लेकर आएंगे। अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाकर यार्न ओवर करेंगे और सेम चेन में दोनों साइड की चेन में फिर से हम क्रोशिया डालेंगे। यहाँ पर तीन चेन है तो ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लग रहा है लेकिन हो जाएगा। दूसरी साइड की चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे। अब ऊन लेकर सिर्फ दो loops में से ही क्रोशिया निकालेंगे, फिर से यार्न ओवर करेंगे, फिर से सेम चेन में क्रोशिया डालना है हमें, ऊन को आगे लेकर आएंगे और ऊन लेकर सिर्फ दो ही loops में से क्रोशिया निकालेंगे। तो ये दो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हमारे क्रोशिया में आ गए हैं और एक हमारा थ्री चेन्स के साथ लूप था, तीनों में से ऊन लेकर क्रोशिया निकाल देंगे। अब दो चेन स्किप करेंगे, तीसरी चेन में क्रोशिया डालेंगे और दूसरी साइड के तीसरे रो के आखिरी चेन में क्रोशिया डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब तीन चेन बनाएंगे। अब सेम चेन में फिर से क्रोशिया डालेंगे हम और दो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हम यहाँ पर ले लेंगे क्रोशिया में। एक हो गया, ये दो हो गए, दोनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। अब फिर से दो चेन स्किप करेंगे, तीसरी चेन में क्रोशिया डालेंगे और दूसरी साइड की चौथी रो के आखिरी वाली चेन में क्रोशिया डालना है हमें। इसमें एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से तीन चेन बनाएंगे और सेम चेन में दो सिंगल, दो डबल क्रोशिया स्टिच फिर से उठाएंगे, इनकम्प्लीट रखेंगे और दोनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे।
तो इससे हमारे दोनों पीस एक साथ जॉइंट हो जाएंगे और साथ में एक कंगूरे वाला डिज़ाइन भी बन जाएगा। तो दो रो हमने शुरू के छोड़ दिए थे, उसके आगे सोलह रो हैं हमारे पास। सोलह रो पे जब हम इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो सोलह बार ही ये डिज़ाइन बनेगा। ये देखिए, ये हमारे बड़े वाले पीस का कॉर्नर है, यहाँ पर तीन स्टिचेस एक ही चेन में बने हुए हैं और ये हमारे इस वाले पीस का कॉर्नर है। इन दोनों को हम एक साथ मिलाकर रखेंगे, ठीक है। ये वाली चेन है बीच वाली, जो अठारहवें रो के आखिर की जो चेन होती है, उस वाली चेन के साथ हम तीन डबल क्रोशिया का बीच वाला स्टिच रखेंगे और दोनों तरफ की सिलाई हम इस तरीके से लगा लेंगे। तो ये कंप्लीट कर ली है मैंने। अब यहाँ पर हम एक चेन बनाएंगे और इसे उनको कट कर देंगे। कट करने के बाद में हम इसको ऊपर की तरफ लेकर खींच लेंगे, ये टाइट हो जाएगी। अब इसको हम हाइड कर देंगे। तो इसको हाइड करने के लिए इसको पीछे की तरफ लेकर जाएंगे हम और भी जितनी भी टेल्स हैं हमारे पास वो सारी हमें हाइड कर लेनी है। ये देखिए, ये जो हमने जहाँ पर मैंने ऊन चेंज की थी ना, तो इसको भी हम हाइड करेंगे। पहले जो बड़ा वाला पीस हमने बनाया था वो पूरा मैंने एक ही कलर से बनाया था, लेकिन फिर मुझे लगा कि शायद ये scarf पूरा नहीं हो पाएगा उस वाले ऊन में, तो फिर उसके साथ में ये दूसरी वाली ऊन मैंने डिज़ाइन के तौर पर डाली। तो जो इसका बॉर्डर था चार रो का, वो मैंने बाद में फिर खोलकर चेंज कर दिया था और उसी के मैचिंग में फिर मैंने इसमें ये सामने माथे की पट्टी भी बनाई है। तो अब ये scarf जो है हमारा दो कलर की ऊन के साथ बनकर रेडी हुआ है, ठीक है। तो ये सारी टेल्स इस तरीके से हाइड करके कट कर देंगे हम और ये scarf हमारा बनकर रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। ये देखिए, जो बड़े वाले पीस की ऊपर वाली साइड का कोना था ना, उसके साथ हमने इस पट्टी को इस तरीके से जोड़ दिया है, ठीक है। है ना बहुत इजी और बिल्कुल अलग। ज़रूर आप इसको ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये।
कुछ भी कमी अगर आपको मेरे सिखाने या बताने में लगी है तो कमेंट ज़रूर करें। आपको ये scarf कैसा लगा है ये भी कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं। instagram पर भी मुझे फॉलो करें। और अगर आपने पहली बार मेरी वीडियो देखी है तो मेरे चैनल को ज़रूर ओपन करके देखें। आपको मेरे चैनल पर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल, यूनिक और डिज़ाइनर काम देखने के लिए मिलेगा। काफ़ी कुछ अपने चैनल पर बनाकर अपलोड कर चुकी हूँ मैं और माशाल्लाह लेडीज़ को मेरा काम काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आता है, आपको भी आएगा। तो अगर आपको भी मेरा काम पसंद आए तो अपनी फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले घंटे के निशान पर ऑल नोटिफिकेशन क्लिक कर लें, उससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहेगी, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नए और ब्यूटीफुल प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।